हेलो एवरीवन, तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरीके से सिर्फ ट्वेंटी नाइन रुपीज़ में आप मेरे क्वांट और डीआई के कोर्स को एक्सेस कर सकते हैं, कितने टाइम पीरियड के लिए रहेगा, आप किस तरीके से इसका यूज़ कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें मैं आपको आज बताऊंगा इस वीडियो में। तो सबसे पहले आप वेबसाइट पर जाएंगे learn dot whiteboardclasses dot com पर। आपके पास ये पेज खुलेगा, आपको सबसे पहले लॉगिन करना है, राइट। लॉगिन करने के लिए आपको दो ऑप्शंस मिलेंगे, आप Gmail से लॉगिन कर सकते हैं या फिर ईमेल के थ्रू भी लॉगिन कर सकते हैं। तो अगर मैं Gmail से लॉगिन करता हूँ तो देखिए, ओके, सो ये मैं Gmail से लॉगिन कर चुका हूँ। अब आपको क्या करना है, ट्वेंटी नाइन रुपीज़ में आपके पास ये वाला जो कोर्स है, ठीक है, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ से ये quant and DI complete course आएगा, आपको इसमें एनरोल इन कोर्स करना है। उसके बाद आपको तीन ऑप्शंस मिलेंगे, ठीक है। पहला ऑप्शन है सिक्सटी मिनट्स, मतलब एक घंटे का जो आपको एक्सेस मिलेगा वो ट्वेंटी नाइन रुपीज़ में मिलेगा, आप उसको एक्सेस कर सकते हैं। Otherwise if you want to purchase it for six months आप ट्रिपल नाइन में परचेज कर सकते हैं। अगर आप फोर मंथ्स के लिए परचेज करना चाहते हैं आप फाइव डबल नाइन में भी परचेज कर सकते हैं। तो मैंने ये सिक्सटी मिनट्स वाला रखा क्यों? बिकॉज मैं चाहता था स्टूडेंट्स को एटलीस्ट पता चले परचेज करने से पहले कि वो कुछ अगर परचेज कर रहे हैं तो उसमें लेवल ऑफ क्वेश्चंस क्या है और क्या सारे टॉपिक्स कवर हैं जो हम चाहते हैं, वो सब कुछ उसमें कवर है। इसलिए मैंने ये सिक्सटी मिनट्स वाला बनाया हुआ है। तो आपको क्या करना है, इस सिक्सटी मिनट पर क्लिक करना है, उसके बाद बाय कोर्स पर जाके स्टेप्स आपको आगे करते हुए इसको परचेज करना है, ठीक है। मैं इसको परचेज कर देता हूँ। कोर्स को परचेज करने के बाद जब आप माई कोर्सेज पर क्लिक करेंगे तो आपको आपका कोर्स यहाँ पर दिखेगा। आप इस पर क्लिक करेंगे, आपको तीन कोर्सेज दिखेंगे यहाँ पर। एक है question of the day, data interpretation and quantitative aptitude जो कंप्लीट कोर्स है वो आपके पास है। क्वेश्चन ऑफ द डे में आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे। ये सारे क्वेश्चंस आपको क्विज फॉर्म में है, आप वहां से सॉल्व कर सकते हैं। उसके बाद सेकंड आपके पास data interpretation वाला कोर्स है। जब आप इस कोर्स में जाएंगे तो आपको यहाँ पर मिलेगा, देखिए data interpretation का इंडेक्स। इंडेक्स में आपके पास क्या है, आप अपने अकॉर्डिंग जिस लेवल का आपको डीआई करना है उस लेवल को आप यहाँ पर चूज कर सकते हैं। आपको सिंपली बस यहाँ पर डिफिकल्टी लेवल है, इस पर जाना है, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद अगर आपको मॉडरेट लेवल की डीआई चूज करनी है तो बेसिक और इंटेंस को हटा दीजिए। उसके बाद ओके पर क्लिक कर दीजिए। आपके जितने भी मॉडरेट लेवल के डीआई हैं उन सबके आपको सेट नंबर यहाँ पर मिल जाएंगे। आप उन सेट नंबर को चूज कर सकते हैं कहाँ से। उसके बाद आपको ये data interpretation फर्स्ट है और data interpretation टू है। data interpretation फर्स्ट में जब आप जाएंगे तब आपको यहाँ पर एक से लेकर पूरी 200 तक डीआईज मिलेंगे, 200 तक जितने भी सेट्स हैं वो आपको सब मिल जाएंगे। आप यहाँ इंडेक्स से चूज कर सकते हैं जो भी आपको डीआई सेट प्रैक्टिस करना है। उसके बाद आप यहाँ पर डीआई सेट पर जाके आप पहले पीडीएफ को चूज कर सकते हैं, इस पर क्वेश्चंस खुद से एक बार पहले प्रैक्टिस कर सकते हैं। जो भी क्वेश्चन अगर समझ में नहीं आता या फिर अगर आपको किसी क्वेश्चन की अप्रोच सीखनी है तो आप फिर इसकी वीडियो को भी नीचे जाकर देख सकते हैं। ठीक है, समझ में आ गया। ये हमारे पास data interpretation का है और इसमें आपको देखिए प्रैक्टिस शीट्स भी यहाँ पर मिल जाएंगी, कुछ अलग से प्रैक्टिस सेट्स आपके पास जो होंगे वो भी आप यहाँ से सॉल्व कर सकते हैं। फाइन। इसके बाद अगर हम बात करते हैं हमारे क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के कोर्स की, तो उसमें भी आपको काफ़ी चीज़ें मिल जाएंगी। यहाँ पर आपको रीजनिंग की प्रैक्टिस शीट मिल जाएगी करने के लिए। इसके अलावा आपके पास वर्कशीट्स भी हैं, मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस भी हैं और बाकी जितना भी आपको चेक करना है आप सब यहाँ पर जाकर चेक कर सकते हैं। आपके पास एक घंटे का सफिशिएंट टाइम है। उसमें लेवल ऑफ क्वेश्चंस और क्या-क्या मैंने टॉपिक्स पढ़ाया है, कितने कितनी वीडियोस अवेलेबल हैं, कितने पीडीएफ्स अवेलेबल हैं, वो सब आप चेक कर सकते हैं। जितना भी आपका कंटेंट इस क्वांट और डीआई वाले कोर्स में मिलेगा, ठीक है, मैं फिर आपको बता रहा हूँ कि ये आपके पास रिकॉर्डेड वाला कोर्स है। जितना भी कंटेंट आपको यहाँ पर मिलेगा उससे ट्वाइस, उससे दुगना आपको कंटेंट नए वाले जो फोकस बैच है उसमें आपको कंटेंट मिलेगा। आपको उसमें प्रैक्टिस सेक्शंस भी मिलेंगे लाइव और डाउट क्लासेस भी आपको उसमें मिलेंगी। और जितने भी क्वेश्चंस इनमें आपके पास अवेलेबल हैं उससे ज़्यादा क्वेश्चंस आपको वहां पर अवेलेबल होंगे। ठीक है, सो I hope आपको समझ में आ गया होगा इसमें आपको क्या-क्या मिला है, किस किस तरीके से आप इसका यूज़ कर सकते हैं। तो एक बार जाकर देखिएगा, अगर लेवल ऑफ क्वेश्चन अच्छा लगता है और आपको लगता है कि ये आपके लिए किसी तरीके से यूज़फुल हो सकता है तो परचेज करने की कोशिश करिएगा। Thank you so much.